गुड मॉर्निंग मित्रों मैं स्रेश्कमाहर सर्मा तिक प्थिक कोलेज के ओर से आपका हार्टिक स्वागत करता हूं इस live competition classes में मैं सभी इस्ट्रेंड्स और जो मेरे every friend है सबका हार्टिक स्वागत करता हूं और इस online class में मैं आपके लिए एक राजस्तान की स्टिट्यू और विस्तार सोट सा एक टोफिक है वह आप साने पेस्ट कर रहा हूं तो मैं सब इस ट्रेंड्स से निवितन करता हूं कि आप जो lockdown में घर में बटे हो तो lockdown में आप इस competition classes का आप लाइब आनद लीजिए देखो दोस्तों अपना जो राजस्तान है अपना जो राजस्तान है इस राजस्तान का इत्यास बड़ा गोरो में लाया है अपने राजस्तान के बारे में बहुत सारी चीजे अपने राजस्तान के योध्धों की अपने रास्तान में बहुत सारी राजा माजा हुए कि उन सब की बड़ी बड़ी कहानी अब राष्टान में में शोट सी आपके लेगree लेकल देखो अपना जो कर द आज करता tahu है को इस जाठान सबद का विप्रियोग यह जा संबसा अबढ़ का जो प्रियोग यह ने श्विटान सबढ़ का प्रियोग में सर्व प्रथम बायमिकी के द्वारा किया गया है बायमिकी ने एक ग्रंथ लिखा है बायमिक का नाम नहीं रामाया इस रामाया ने बालमिकी ने अपने इस रामाया में बालमिकी ने राजस्तान के लिए राजस्तान के लिए मरुकांतर सब्द का प्रियोग किया है मरुकांतर सब्द का प्रियोग किया है मरुकांतर यानि कि बालमिकी ने अपने गंतर अपने राजस्तान के लिए मरुकांतर सब्द का प्रियोग किया है इस मरुकांतर सब्द का मतलब होता है कि मरुकांतर यानि मरुकांतर यानि मरुकांतर यानि मरुकांतर वालमिकी ने राजस्तान के लिए मरुकांतर सब्द का प्रियोग किया है अपने राजस्तान में 60% मरुस्तल है और इसी 60% मरुस्तल होने के कारण बालमिकी ने अपने ग्रंथ रावायन में राजस्तान के लिए मरुकानसबद का प्रियोग किया है इसलिए बालमिकी ने राजस्तान के लिए सरव प्रथम मरुकानसबद का प्रियोग किया है प्रियोग किया है प्रियोग किया है दूसरी बात अपने राजस्तान का एक नाम तो क्या हो गया मरुकानतर राजस्तान के लिए दूसरे सबद का प्रियोग और अपने राजस्तान का जो दूसरा नाम है उसका नाम है राजस्तानिया दित्ती राजस्तानिया दित्ते सबद का प्रियोग वह राजस्तान के लिए और इस सबद का जो उलेक मिलता है इस सबद का जो उलेक मिलता है वो एक सिरोही में शीरोई में एक जगह है जिसका नाम है अब बसंदकड़ इस सबसंदकड़ में जांने कर एक माता है और सो माता का नाम है सीमल माता I am सिमल माता या इसकोई बोलते हैं पर खीमल माता अ कि या कि या माता के मंदिर में या माता के मंदिर में भब बसंत्गडसिलाालेक पर लेक भब रांटस्थान के लिए राजस्थान के लिए राजस्थान या दित्ते सब्द का राजस्थान या दित्ते सब्द का के राजरस्तान के दो से दो नाम है पर्मुगता है पहला नाम कौन सा है जिसका प्रयोग कौन करना है बालनेकी एज वो वी किसमे अपने ग्रंत रामायड में यानिकी राजरस्तान के लिए स्वर्व प्रथम् मरुकान सब्ध का प्रयोग करने वाले को रें पाड़ाünf और दूसरा नाम है रजास्तान का राजस्तान या डित्थिन इस सब्ध का जो रो provinces कर ऐसे जगे का नाम कर बसंदगड इस बसंदगड में माता का मंदिडर उस माता का नाम है सी कि मन्दिर में एक शिलालेख का नाम क्या है बसंदगड शिलालेख में राजस्थान के लिए रास्तान दीत्य सब्द का प्रियोग किया है तो आपके सामने देखो राजस्थान के दो नाम गराएं पहला धारगणा मरुकांतर क्यों क्यों कि राजस्थान में अधिक मरुस्तुर होने के कारत बालनिकी ने अपने गरंथ रावाइड में मरुकांतर का लेखिया है तो पहला नाम मरुकांतर दूसरा नाम क्या हो गया राजस्थान या दित्ते समने तो दोनों चीज़ा आपकी समझ में पहला मरुकांतर दूसरा कौन सा है राजस्थान ये दित्ते समने तो इसी तरह अपने राजस्थान को बहुत साई नामों से जाना जाता है जिसमें एक अ आपट आगे बात करते हैं चाहो तो इस प्रेंड इसका स्क्रिंशोट ले सकता है दो शेक बिंदेगे लिए तो अब आगे देखते हैं कि अब देखो राजस्तान का तीसर नाम राजस्तान को चितोड की नाम से भी जाना जाता है किस नाम से चितोड की नाम से क्योंकि अपड़े राजस्तान में जब जब भी मुस्लमानों का आकरमन हुआ है मुस्लिम आपरांताओं का आकरमन हुआ है उस समय राजस्तान में चितोड गर द्रुग एक ऐसा द्रुग रहा है जिसने मुस्लिम आप्रंताओं का पत्तर की भाती खड़े होकर मुस्लिम आप्रंताओं का मुकावला किया है इसलिए अपने राजस्तान को मुस्लिम काल में चितोड के नाम से जाना जाता है यानि कि इस चितोड हो यानि कि राजस्तान को राजस्तान को मुस्लिम काल में राजस्तान को मुस्लिम काल में चितोड के नाम से जाना जाता है चितोड के नाम से जाना जाता है ऐसे बतलadors एकजामने के बढ़ आ जाते हैं जैसे कि मुसलिम काल में राजस्तान को किस नाम से जाने जाता था तो मुसलिम काल में राजस्ताना को किस नामे जानने जाता है DCत्वरु की नावुजी अलाव तीन कीopathी खिल में उनका डटकर मुकावला क्या है इसलिए मुस्लिम काल में राजस्थान को चितोड के नाम से जाना जाता है चोथा नाम राजस्थान को राजस्थान को राजस्थान को राजस्थान या इसको रजवडा के नाम से भी जाना जाता है यहां राजपूतों का एक बहुत बड़ा मोलने को रजवड़ा के नाम से जाना जाता है इस सबत का जो प्रयोग किया है राजस्तान के लिए राजवड़ा सबत का जो प्रयोग किया है वो किया है कर्णल जेमस्टोर ने किया है यानि कि राजस्तान के लिए रजवडा या रायथान सब्द का प्रयोग किया है लेकिन एक जो आधार कि करनल जैम स्टोर ने यह जो नाम दिया है इसका आधार क्या है तो आधार है जो पुरानी भईयों के आधार पर करनल जैम स्टोर ने राजस्तान के लिए रायथान या रजवडा सब्द का प्रयोग किया है तो नाम एक चितर चितर नो राजस्तान को मुस्धिम का नियों कहा जाता है और राजवडा या रायतान सब्द का प्रयोग वह करनल जैम स्टोर ने राजस्तान के लिए तो राजस्तान के लिए एक सब्द का प्रयोग हुआ जिसको बोलते हैं राजपुताना और इसके बारे में तो सभी जाणते होंगे कि अपने राजस्तान में राजपुतान के लिए राजपुताना के नाम से जाणा जाता है और इस सब्द का जो प्रयोग हुआ है इस सब्द का सवर्व प्रथम प्रयोग है अ सवर्व प्रत्inta क्यों कोज़ा मोखिक प्रूप तरह सब्सक्राइब में के उसले शणां को जोर्चोंMM दाएक वक्तिन का जिसका नाम था जोर्ज ठ्व 105 जोड नुर्थोमस अरो कभ किया अत्bud गैनी अत्तारास, इस व में राजस्तान के लिए जोडर्थोमस ने अत्तारास वग द ini में राजस्तान कई रीए राज पुताना सब्यूर्द्काय प्रियों कर को राजस्तान के रात्रासबद का प्रयोग कौन से रूप में मुखी ग्रूप में कौन कर रहा है जोर्थोमस कब कर रहा है अठाना सो एश्यू में कर रहा है पिर आगे चलकर आगे चलकर इशी का एक दोस्त होता है इसका एक फ्रेंड होता है इसी के दोस्त ने अठाना सों पांच में श conspiracy ॥ साल बाद में जो डौ मस के दोस्त ने 8105 में द उसका नाम है जैमस स्भाइंक्लिन अ जैक्षट्टैने इस सब्ड़ का लिछ तूप में इस यूग कर दिया है तो यूद experien proudने मर्जस्तान च belum कि अ करें иваетятफ पुताना सबद का राज़ पुताना सबद का मैं प्रीविए लिखित रूप में प्रीविए अडिकर यह कर रहा है लिखित रूप में और यह कर रहा है मुख्य लूप्ध रूप ses 18 एश्य पंड़ इसमे डोस्तरा नाम क्या है जएम सुर्णक में यह राजस्तान के लिए राजपुतनी का फ्रयोग करता कप्रोग में लिखित उसी जाएंव हैं डायूक दलकार घंषिव आगने में प्रियोह करोने प्रलंबाइब हैं मोकिव्रुम इमें से पूझता है कि आसरे चाहल में मोक्य रूब में राजपताना सब्द का प्रयोग कब हो रहा है अठाशी स्रूब और लिख्यत्रू में पूछता है तो अठाशी सो पांच यानि की चितोड रायथान और राजपताना अपने पास रास्तान की पास नाम हो गए से चितोड तो राजस्तान को मुस्लिम में कहा जाता है और करनल जेम स्टोड पुराणी भहियों कि अधार राजपताना सब्द का सरफंप जो प्रयोग करता है मोखिक रूप में वह जोड़फोंस 17 इश्यू में करता है और इसकाने दोस्त जेंश प्रेंगें राजपताना का लिखित रूप में प्रयोंक 1805 में करता है अब देखाए जिरे होखी रूप में करता पाँ बोलोचाल कि पासान यह सब्सकानि है लिखित रूप में जैम्ष में के किताब है जैन्श फ्रेंकिऌ पीलिए इसका एक Treatment है और गरंद का नाम है दैर्ड मिलिटरी, दैर्ड मिलिटरी मेमोयस, दैर्ड मिलिटरी मर्वर्ष आफ जोर्थोमस, यानि कि जैम्स फैंगली ने 1805 में राजपुताना सब्द का लिखित रुप में प्रयोग जिस गरंथ जिस किताब में किया है उसका नाम क्या है दैर्ड मिलिटरी मेमर्वर्ष ओफ जोर्ज थोमस यानि कि दैर्ड मिलिटरी मेमर्वर्ष ओफ जोर्ज थोमस बुक में जैम्स लिए अपने दोस्त आझने मोख्यू रूप में देया था राज बताना इस मुख्यू रूप में पूछता है पूछता है तो ज्यामि के लिए प्रेयोग और पर बेसिक चीज़ों को स्टुटेंट इग्नोर कर देता है क्योंकि अगर आपका बेसिक मजबूत होगा तो यह आप जीके पर याप अच्छे पकड़ कर सकते हो क्योंकि जिसका बेसिक मजबूत है वो बंदा किसी भी एकजाव को फाइट कर सकता है क्योंकि बेसिक सबसे पहले बेसिक आणा बहुत जर्वरी है तो यह आपके लिए बाद बेसिक क्लास लेकर आया हूँ तो जो भी चीज़ में बताएगे इसको बिलकुल आराम से पैट के सुनिए आराम इसका इसका इसकिन्सोट लीजिए और इसको आराम चिपड़ेगी राणी भीयों के अधार पर आप सब पूछे राजतना सब्द का पहली बार प्रियोंकिस ने किया जोड थोमस में वो भी को जरूप में कर रहा है मुखी ग्रूप में कब उतर रहा है अठाज वीश्यू में कर रहा है इसका इसका दोस्त का नाम क्या है जैंस प्रेक लिए कि रातुर सब्द का प्रीयोक करता है कि क्रेंस वोडियो क्यलता था सब्कूक करता है इसकी किचाव करता है है किताब कया है ड़ी जियॆप श्कींशोट जो भी बनता है इस वीडियो को देख रहा है वो लाइक और इसको सब्सक्राइब जरूर करें ताकि इसके दरिया आपका प्यार मुझे मिलता रहे है और मैं आपके सामने अच्छे ची वीडियो मैं आप सामने पेस करता रहूं और आप इस लोगडाउन में घर पर बैठकर आ बोला इस चीडि कर सेके तो इसका स्क्रीज उट ले लिजा अब आगे नेक्स देखिए हाथ मैं दोको राजस्तान हो दोरस्तान पहली बार किसे का को वह लीक्तौल दुख मो जाथ स्थान को सौर्वक प्रत्वराजस्ताम ऑर रास्तान को सौर्वक्ताम pop प्रमानिक तोर पर अजह हैं प्रमर्मार के सांद किस द्यत्का कर्णल जेम्सटोड यानि की राश्तान सब्ड का सरप्रथम पर्योग जिसने किया। कर्णल जेम्सटोड कर्णल जेम्सटोड ने 8832 में एक किताब लिखी थी उस किताब का नाम है देख एनाल्स एन एंटिक्यूटीज एंटिक्यूटीज आफ राजस्ता यानिकि राजस्तान को राजस्तान स्वर पर्थम किस ने कहा था कर्णल जैम स्टोर दें वह भी कब 1831 में अपने गरंद देख एनाल्स एंटिक्यूटीज ओफ राजस्तान में कर्णल जैम स्टोर ने राजस्तान के लिए या राजपताना के लिए राजस्तान सबुद का परियोग किया किताब का नाम क्या ग्रंत का नाम क्या है एनाल्स एंटिक्यूटीज ओफ राजस्तान इसी का एक दूसरा नाम इसका एक भाग हो रहे हैं इसको बोलते हैं दस सेंट्रल वेस्ट्रन राजपताना स्टेट ओफ इंडिया इसी का दूसरा नाम है यानि किताब लेकर नाम कितने हैं दो दैनाल्स एंटिक्यूटीज ओफ राजस्तान या दस सेंट्रल वेस्ट्रन राजपताना इस्टेट ओफ इंडिया इस किताब में कर्णनल जैन्स टोर ने अपने राजपताने के लिए राजस्तान सभध का प्रियूः किया वह भी कब 1829 में यानि कि यह अपने राजस्तान के नाम दोगे यानि कि अपने राजस्तान को समय समय पर अलग अलग नामों से जाड़ा तो आपयों झायए राजतान एक सभड करी होगा पहली बार किसने किया था करना जम्स्टोर्ड ने कवर कर रहा हैं थारा सो गुन तीस तो यह अपने राजस्तान के नाम थे जो आपने देखें भी अगर किसी भी इस्ट्रेंट को अबर यह जो नाम करण के करें का जो टोपिक है अगर किसी स्विश्ट के समझ में ना आए तो मुझे वो कमेंट में कोई प् आजस्तान को जाना जाता था तो इसका स्किन्सोट ले लिजिए हैं और इस लोगडाउन में आप सब घर पर रहें क्योंकि अपने बार्देश में मामारी का बहुत तगणा भी जो चलता है मामारी इस मामारी को रोगने के लिए आप अगर इससे लड़ने का एक तरीका है पर आप घर में हो आप जितने गर्में सुच्षित हैंगे अपना भार्देश उतना ही सुच्षित रहेंगा इस लोगडाउन में आप इस तिर्पति कोलेज की और से जो लाइव क्लास्त्र तर रही कंपिट्चन की उसका आप गर बैटे आनत लीजी और अपने गर में अब नेक्स्ट देखो यह अपने राधस्तान का नक्सा मानचितर देखो अपने राधस्तान में यह दिशा आपकी कौनचों के दक्षन यह आपकी उठतर यह आपका अपना राधस्तान की आकर्ति के बार करते हैं आपको निपड़ाओगा अपने राधस्तान की आकर्ति पतंगा कार है यह राधस्ता या के भिश्व प्विश्व कोड़ीं है विशम चत्रबुजी को नी क्योंकि आपने राजस्तान की जो आकरती है या आकरती कैसी है पतंगा का कैसी है पतंगा का या इसको बोलते है विशम विशम कोणी चत्रबुजी और राजस्तान को यह नाम जो आकरती जो दी ती उसका नाम कहता है ती एज हैंड ले राजस्तान की आकरती बताता है और आकरती की समता विशम कोणी चत्रबुजी जहां देखो राजस्तान की आकरती लोग पतंगे समान इसको पतल्लाकार कहते है एक नाम वो दिया है इसको बोलते वह रॉम्बस यह स्थाथा आपके लिए नया होगा कि बुकों में आपको यह सब्द मिल जाएगा पतागा आपको विश्मकुली चत्रबुज मिल जाएगा लेकिन आपके लिए नया सब्द लेका है वोर में रॉमबस यानि कि राजस्थान को की जो आकर्ति है वो रॉमबस के अनुसार भी है और यह नाम जिसने दिया या आकर् कारण को विश्मकूली चत्रुज की आकर्ति सेंगित्र किया जाता है तो पतेंगा कार विस्व कोड़े चत्रभुज और एक नए नाम में रोंबस यह आप इस सब्सक्रा ना देखर यहां को यह सब्सक्ता ना देखर यहां को यह सब्सक्राइब आपने राज्तान की आकर्ति केशी हो सकता हुप्सन दोनों आए राउम पसाथ है या तीनों को देदे आज को तो ऑफसन भी अजीब हो करी बाते हैं इसलिए तुरह धार के तीनों नाम आपको याद हो निती पतंगा का विश्वत कोने चत्रबुर्ज या तीसना आपका कौन आप अपन्यक की बाद कर रहे हैं तो आपने जो राजस्थान है थे ज़ा avoir सभा में इस आप यज़ां एस राजस्थान को इस राजस्तान को राष्तान सब्द की मानेता तेको राष्तान राष्तान को राष्तान सब्द की मानेता में थी 26 जलवरी गुनिश्वुं 50 कोलगी 26 तबरिकु को convenience को राजस्तान को राश्टान सबह्तिकी मानता स्पाइए मानता गश्ञ केद्र सरकार वह आठी संने केद्र सरकार यानि ज attachments युश्य दिन अपना भारते सर्दान लागु वह था सई डिन आपनेव राजस्तान को राइटानं सब्सक्यानि की मानताक परदाल की घ्रही फॉरु लिटी जय क्लिए टिनग्व को तो आपने राधस्तान की राधने क्या है जेपुर जिसको पिंक्षीदि की नाम से जाना जाता आपने लोगों ने पढ़ा होगा याजस्तान को पिंक्षीति के के लिए पहले बार जो पिंक्षिम्स्री सबद का तो आदा टांध नाम यह veter है जिसका नाम में इसटेंड़ी आपने जयपुर को पहले बाद पिंक्षिरिती सब्गमठा और कितांधक करना में रोयल को मोडंबय टाउन ओफ इंडिया जिसमें अपने जेपुट को पिंग्छी सब्द के नाम से जाना जाता है तो राश्तान सब्द को राश्तान को राश्तान को राश्तान सब्द की मायनता कम मिली तो 26 दौरी गुनिशो पचास वो भी किसके द्वारा केंग सरकार के द्वारा तो ध्यार को राश्तान के नाम ग एनुए पार्धान की गयी ती द्वारा मग इन्ज सरकार के द्वारा और अपने राज्तान गी जो राजधान नहीं है फिरे फिरे ऊप कर शेकर कीनि थे देखो आपने पढ़ा होगा अपना राजस्तान का छेत्र पर तो चीज पूमन है बेसिक चीज है लेकिन आप इसको इग्नोर मत करना है क्यों बेसिक ही आपका सबसे पावर्फुल मंत्र होता है कि जिसको बेसिक आता है किसी भी मेटर को किलर कर लेता है तो रास्तान गारी छेत्र पर आपको कने बढ़ा होगा 32249.74 वरग किलो मेटर रास्ता गमार्थ शक्याश्त無केक मा है 3.4229.74 वरग किलों किलो मेटर किलो मेटर रही किलो म् scand jetzt शब्सें बड़ा कन्फिज करना वाली बाहात है यह है किसी इा स्ट्रेंट को आता है को लग चीज है इस सबद पर गोर करना यह किलमेटर ना तो किलमेटरは तो किलमेटर है और न यह वरेग मिल क्योंकि क्यों सुना आएगा रायस्तान का चेतरपल है। उपसर में आएगा है तीन ग्याड़ी दो सो 179.4 किलमेटर दूसरा है का 3-249.74 किलोमीटर तीसरा है का 3-249.74 वरग गिलुमेटर अगर आपसे वरग मील में पूछा जाता है किसाब रादस्तान का जो छेतरपल है वह कितने वरग मील में है तो वह आएगा 132,141 वरग में अपने राजस्तान का छेत्र पर है तो अगर आप से छेत्र पर वरग क्लमेटर पुछा जाए तो 132,374 में द्हां राजस्तान का भारत में पर 307 है किसाब भारत में कितना फैला हुला है और देखो भारत तो सबसे बड़ा श्टेट राजस्तान तो आपने भारत के जित्ते विराजें सभी राज़ों सबसे बड़ा स्टेट को राजस्तान और कितना परसेंट 10.41 परसें यानिकि भारत के 10.41 एक छेतर में अपना धानस्तान बसा होगा है यानिकि भारत में राजना करें परतिस्त कितना है तो पाइंट तो से तो इसे की बात अब विशू हुंता엔 तो अब करते हैं किसा विशू में कितना है यह को बिश्वर फाइंट। इस Mississippi राजस्तान का छेत्रा पने होगे जाण हों सदेविए दो जो टीन और चार आपड़े दो आपसे चैत्र पोंशता है तो चैतर पात 324 927 स्यार आप ते तो एक्सों तायल से बरगी में आपका राजस्तान का चैत्र बाहुत पर को भूशता है तो 10 लाजस्तान की पड़ा हुआ तो राजस्तान जो है ग्रीक हम वने पड़ा होगा तो रास्तान जो है कुर दो देस एक जिसका नाम है जापां यह दो देस ऐसे जो राजस्तान के छेत्रपल के बराबर है राजस्तान के छेत्रपल के बराबर है यह दोनों देसों का जो छेत्रपल है वो किसके बराबर है राजस्तान के बराबर है यानि कि जरमनी और जापान का वो भी अब रास्ता के तो पर कितना है 10.18 परशेंट यानि कि जरमनी और ज क्या देश सरी लंका स्री लंका अपने अपने रास्तान से 5 गुणा या आपना रास्ता जिसका नाम है चेकोस वाकिया कि इस से बढ़ा राजस्थान है किताम सट्रथ हुआ है ईट जरव मंनिजा पूल के बार है से बाद रौतान कांट पांच उंटार लेकिन यह culture Vaakya यह राजस्थान से उत्त्रह टेस हमाई है और त्यरा भान भी द्यान कराओ। दो इस mods नुऋ दो चीज है इसमें इस देश के अंदर एक जगादिस का नाव है फिलिस्तान अगर इसको इसमें जोड लेते हैं जोडते हैं तो कितना दागा 17 गुना गठाते तो कितना दागा इसमें अपने चर्चा की किसमें स्ट्वेंट को अगर इसमें कोई प्रोब्लम हो तो मुझे कर सकता है घर पेटे इस लोग डाइन लोग डाउन में कॉंपरेशन क्लासेज का आरद लीजिए जेहिंग जेवारित झाल छाल जेजिः है छंपरेट से नवनेगेर का आर पिर अगरोब्लम हो तो